शुरू करते हैं worksheet नंबर फोर्टी फोर ठीक है? तो ये आपकी इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में आई है, मैं दोनों में बना रही हूँ, आप लोग ले लेंगे, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगी। इसके अलावा आप लोग को एक बात और बतानी थी कि मैं नर्स के जी टू सेकेंड और थर्ड टू फिफ्थ की भी वर्कशीट्स बना रही हूँ। अगर आप लोग लेना चाहें तो ले सकते हैं। आपकी सहूलियत के लिए मैंने प्लेलिस्ट भी बना दी है, आप लोग उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, वर्कशीट डाल लेंगे, क्लास डाल लेंगे जो भी है आपकी सिक्स सेवन्थ एट, अपना नाम, अपने क्लास टीचर का नाम और डेट, यानी पच्चीस तारीख डेट डाल लेंगे। चलिए यहाँ आपका मेन टॉपिक जो है वो क्या है, यमुना पॉल्यूशन, यानी यमुना नदी जो पॉल्यूटेड हो रही है, गंदी हो रही है, उसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। तो आप लोग इसको साइंस में भी रख सकते हैं और एसएसटी में भी। वैसे ही आप लोग साइंस में रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। चलिए, Yamuna river is the main source of water for Delhi, यानी कि दिल्ली में पानी का जो मेन सोर्स है वो सिर्फ और सिर्फ यमुना नदी है, ठीक है। Unfortunately is it is one of the most polluted rivers in the country. हमारी कंट्री की सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड जो नदियां हैं उसमें आ, इसका यमुना का नाम आ गया है, ठीक है, कि ये सबसे ज़्यादा गंदी नदी है। Due to this reason it is known as the dead river. इसीलिए इन्हीं रीजंस की वजह से हमने आज यमुना नदी को मरी हुई नदी भी घोषित करना शुरू कर दिया है। कुछ लोग इसे मरी नदी भी कहते हैं, क्यों? क्योंकि इसका पानी पीने लायक नहीं है। अब almost 19 drain in the capital flow into the river and polluted Yamuna, यानी लगभग 19 गंदे नाले के जो पानी हैं वो आके यमुना में मिलते हैं, जिसकी वजह से यमुना का पानी और ज़्यादा पॉल्यूटेड हो जाता है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिया गया ये यमुना नदी पॉल्यूटेड है। यहाँ कुछ कारण दिखाए गए हैं यमुना नदी को गंदा होने के, लेकिन ये मेरे समझ में नहीं आ रहे। अब यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ मजहबी एक्टिविटीज़ दिखाई गई हैं कि किस तरह से हम अलग-अलग मज़हब के लोग जाके नदी को किस तरह से गंदा करते हैं, ये यहाँ पे दिखाया गया है। इसके अलावा यहाँ आपको दिखाया गया कि किस तरह से फैक्ट्री का वेस्ट निकल रहा है, और यहाँ आपको दिखाया गया कि किस तरह से फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड्स जो है वो नदी को गंदा करते हैं। कैसे करते हैं ये मैं आपको डिटेल में बता देती हूँ। ऐसा होता है कि जब पान खेतों में, खेतों को सुरक्षित रखने के लिए कि फसलें ख़राब ना हों, उसमें फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड डालते हैं। फर्टिलाइज़र इसलिए कि ज़्यादा उपजाऊ हुए हैं ना, और पेस्टिसाइड इसलिए कि कोई कीड़े मकोड़े उसमें ना लगे। तो क्या होता है, वो एक तरह से जहर होता है, तभी तो कीड़े मर जाते हैं। फिर क्या होता है, जब बारिश वगैरह होती है तो वो मिट्टी जो है जब पानी में आके मिल जाती है, जिसके बाद क्योंकि वो मिट्टी में मिला हुआ होता है, वो मिट्टी को गंदा करता है और मिट्टी पानी को आगे गंदा कर देती है, ठीक है। तो इस तरह से हमारी यमुना नदी जो है वो गंदी होती जा रही है।
The Yamuna Action Plan project was launched in 1993 for the restoration of the Yamuna river. यानी अब ये बोल रहे हैं कि एक प्रोजेक्ट बनाया गया था, एक एक्ट बनाया गया था 1993 में, जिसके तहत हम लोग ने ये बताया था कि गवर्नमेंट ने ये बनाया था कि कोई भी यमुना नदी को गंदा नहीं करेगा, उसके लिए कुछ उन्होंने रूल्स वगैरह बनाए थे। ठीक है, अब यहाँ लिखा है government has spend billions of rupees for it registration till now, यानी आज तक उसको सफाई करने के लिए गवर्नमेंट ने बहुत सारे मतलब करोड़ों रुपए खर्च कर दिए, लाखों करोड़ों रुपए, लेकिन उसका कुछ भी अभी तक नहीं निकला है। But it is still in never bad condition, वो very bad condition due to our ills habit, यानी हमारी गंदी आदतों की वजह से, हमारी बुरी आदतों की वजह से आज भी यमुना नदी बुरी ही हालत में है, इतना पैसा खर्च होने के बावजूद। ठीक है, चलिए तो अब देखते हैं क्या लिखा है। Now express your views by giving answers the following questions, यानी जो क्वेश्चंस दिए गए इनके आंसर देखिए, आप अपने व्यू को पेश कीजिए कि आप क्या सोचते हैं। पहला क्वेश्चन है what is the main source of the water in Delhi. Delhi में मेन सोर्स क्या है पानी का, तो आप लिख देंगे यमुना रिवर। दिल्ली में मेन सोर्स क्या है पानी का, यमुना रिवर, सिर्फ यमुना रिवर से ही पानी आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो what is the what are the causes of pollution Yamuna river. जो यमुना रिवर प्रदूषित हो रही है उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं। चलिए आंसर को देख लेते हैं। आपका दूसरे क्वेश्चन का जो आंसर है वो मैंने क्या लिखा है देखिए, first dump garbage into the river. हम लोग नदी में कूड़ा कबाड़ा कचरा फेंकते हैं इसलिए नदी गंदी हो रही है। Wash clothes near the river, हम कपड़े धोते हैं नदी के किनारे बैठ के इसलिए नदी गंदी हो रही है। डेफिकेट नियर द रिवर, यानी हम लोग वॉशरूम भी करते हैं नदी के किनारे, इसलिए हमारी नदी जो है वो गंदी होती जा रही है। चलिए नेक्स्ट आंसर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इन्होंने पूछा है third question, suppose you have a magic lamp of Aladdin. Aladdin की तरह आपके पास एक जादुई चिराग है। What are the three wishes you will ask the genie about the Yamuna river. आप यमुना रिवर के लिए तीन विशेष क्या मांगेंगे जिनी से। ठीक है, चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन का आंसर ये है कि whoever puts garbage in the river they become fish. मैंने लिखा क्योंकि हमें जिनी से विश मांगनी है तो फिर जिनी से हम इम्पॉसिबल विश भी मांग सकते हैं। तो मैंने पहले विश तो ये मांगी कि जो भी नदी में कूड़ा फेंके वो खुद मछली बन जाए, ठीक, इससे कूड़ा फेंकना बंद हो जाएगा और हमारी नदी साफ़ हो जाएगी। और मछली इसलिए बन जाए ताकि उसे पता चले कि जब हम पानी को गंदा करते हैं तो बेचारी मछलियाँ उसमें किस तरह से घुट घुट के मर जाती हैं। ठीक है, सेकंड विश मैंने मांगी the people who dumped the waste in the river, यानी कोई इंसान, जो भी इंसान कूड़ा फेंके नदी के अंदर, कचरा कबाड़ा कुछ भी फेंके, the all the garbage should fall in his house, सारा कूड़ा सारा कचरा नदी में गिरने की बजाय उसके घर में जाके गिरे। ठीक है, ताकि उसे जब दोबारा सफाई करना पड़ेगी ना तब वो नदी में कचरा डालना बंद कर देगा, चाहे वो फैक्ट्री का वे, फैक्ट्री का वेस्ट हो या कुछ भी हो, सब उसी के घर में जाके गिरे जो भी नदी में डाले।
और लास्ट विश जो मैंने मांगी वो बहुत इंटरेस्टिंग है। मैंने ये मांगी कि जो भी इंसान, the people whose does laundry on the bank, यानी कि जो बैंक ऑफ रिवर, यानी जो भी इंसान नदी के किनारे कपड़े धोए, all his clothes become more dirty, उसके कपड़े और ज़्यादा गंदे हो जाएं और साथ में फट भी जाएं। ठीक, क्यों? क्योंकि जब उसके कपड़े और ज़्यादा गंदे होंगे ना, धोने के बावजूद भी साफ़ नहीं होंगे, तो उसे अकल आ जाएगी, फिर वो वहाँ धोना बंद कर देगा। और इस तरह जो मेरी ये तीनों विशेज़ हैं ये क्या काम करेंगी, नदी को साफ़ करने में मदद करेंगी। ठीक है, तो अब इस तरह से आप लोग भी इससे रिलेटेड कोई और विशेज़ मांग सकते हैं। मेरी तीन विशेज़ जो थी वो मैंने आपको बता दी। ठीक, अब आप लोग अपनी विशेज़ भी देख सकते हैं, क्या हो सकता है आपके दिमाग में और कोई अच्छी विश चल रही हो जो और अच्छे से नदी को साफ़ कर सकती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आपका, suggest one, suggest some alternatives to the people for the immerse in the river, you can take help for, from our elder. यानी कि अब ये बोल रहे हैं कि कुछ ऐसे सजेशंस आप दें, इसके लिए आप अपने बड़ों की भी मदद ले सकते हैं कि जो हम लोग मूर्ति विसर्जित करते हैं ना नदी में, वो हम ना करें, या उसका दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है, उसका अल्टरनेटिव क्या हो सकता है ना, कि अगर हम नदी में ना करें तो हम कहाँ कर सकते हैं। चलिए इसका भी आंसर देख लेते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन का जो आंसर है वो लिखा है कि if the idol is to be immersed in the water then it is two ways. यानी इन्होंने बोला, मतलब मैंने बोला कि अगर हमें लगता है कि हमें मूर्ति जो है वो पानी में ही विसर्जित करनी है तो उसके हमारे पास दो और आइडिया हैं। पहला आइडिया ये है कि हम एक गड्ढा खोदें, a pit can be dug and fill with water, यानी एक गड्ढा खोदें और उसके अंदर पानी से उसे भर लें, एंड इमर्स इन इट, और उसके बाद उसके अंदर मूर्ति को विसर्जित कर दें। ठीक है, पहला तो मैंने ये बताया। दूसरा जो है वो मैंने ये बताया कि dissolve the idol in plain clay, यानी कि विदाउट एनी कलर, यानी हम जो बनाएं मूर्ति उसको बिल्कुल सादी मिट्टी से बनाएं और इसके अलावा उसमें कोई तरह का भी कलर या कपड़ा वगैरह का इस्तेमाल ना करें। जिसके बाद वो अच्छे से अगर हम उसमें पानी में विसर्जित करते हैं नदी वगैरह में तो वो अच्छे से विसर्जित भी हो जाएगी और हमारी पानी को गंदा भी नहीं करेगी उसमें, क्योंकि हार्मफुल केमिकल नहीं होंगे। ठीक है, बाकी क्योंकि क्वेश्चन में तो दे ही रखा है कि आप अपने बड़ों की सहायता भी ले सकते हैं, तो आप अपने पेरेंट्स से बात करके देखें, देखें वो क्या आपको बताते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो यही हमारी पूरी होती है। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.